नमस्कार आप देख रहे हैं लाइफ सिटीज मैं हूँ आपके साथ शिवम बिहार में जो कुरोना का संक्रमन है वो लगातार बढ़ते ही जा रहा है जो पड़े के आकरे हैं उसमें लगातार इजाफा हो रहा है और अगर राजधानी पटना की बात कर लिया जाए तो कि करोणा पॉजटिवव यह हैं उन्हें उन्हें बुखार और गले में दर्ध की शिकायत थी जिसके बाद उन्होंने अपनाग करोना का यांश कराया था उन्होंने दो बार पहले भी जाए कर आया जिसमें उन्हों का रिपोर्ट जो था वो निगेटिव आया पर तीसरे बार जब उन्होंने जाच कर आया तो उसमें उनका रिपोर्ट जो है वो पॉजिटिव आता है और वो अभी होम आईसोलेशन में रहेंगे और वहीं से जो पटना का काम है वहीं से देखेंगे दित्तर गर्वीजिल जेकारी है कि वह घर में भाले अधिकारी कांगे करते हैं लो कि फिल्ड में काम करते हैं जिसल्छ उन्हों क्या वर ने साथ दिनों किया था जिसके बाद बिहार सरकार ने भी इसलिया is की अबधी है उसे बिहार सरकार ने भी बढ़ा दिया था और अभी एक तारिक से लेके 16 अगस्त तक भी जो बिहार में पूरे तरीके से लोगडॉन है पर इस लोगडॉन में बहुत सारी रियायते भी दी गई है कि दुकाने खुलेंगी पर 10 बजे से लेके 6 बजे तक पर जो इस वक्त की बड़ी खवर निकल के आ रही है कि पटना के जो जिला अधिकारी है कुमार रवी उन्हों वो क्रोना पॉजिटिव पाए गए हैं उन्होंने अंटीजेंट टेस्ट कर आया था दो बार पहले भी जिसमें उनका रिपोर्ट जो था वो निगेटिव था ऐसे में जो जिस तरह से कहा जा रहा है कि उनके साथ जो भी और भी पटना के अधिकारी हैं वो भी निरक्षन लगतार कर रहे थे जिस तरह से उन्होंने पटना पाटली पुतरा शो का हॉस्տटल को कोविड 19 हॉस्पिटल बना दिया है उस होटल को तो उसमें भी वो लगतार निर अधिकारी भी मौझूद थे तो ऐसे में जो उनका भी अब जो कराए जाएगा और जिस तरह से पटना के जिलाधिकारी है कुमार रवी वो लगतार ही जो क्रोना के जिस तरह से पटना में संक्रवन फैल रहा था उसको रोकने के लिए हर वो इंतिजाम कर रहे थे निरक्षन लगतार कर रहे थे वो फिल्ड में लोग और भी अधिकारियों के साथ घूम रहे थे तो इस वक्ती जो बड़ी खवर आ रही है कि पटना के जो जिलाधिकारी है कुमार रवी उनको जो रिपोर्ट है क्रोना का वो पॉजिटिव आया है वो अब होम आईसूलेशन में रहे सुरक्षित रहें अगर बहुत ही ज़रूरी काम है तभी घर से बाहर निकले बहराला बने रहे हमारे साथ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल से जल सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद